एक्सरसाइज 2.2 से क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। Vidya and Pratap went for a picnic. Vidya और प्रताप पिकनिक के लिए गए। Their mother gave them a water bottle that contain five litres of water. उनकी मम्मी ने उन दोनों को एक पानी की बोतल दी जिसके अंदर फाइव लीटर पानी था। Vidya consumed two by five of the water. Vidya ने इस बॉटल में से टू बाय फाइव fraction का जो पानी है वो पी लिया। इस टू बाय फाइव का मतलब ये है कि अगर बॉटल के पानी को पाँच बराबर हिस्सों में बांट दिया जाए तो उन पाँच पार्ट्स में से दो पार्ट्स विद्या ने कंज्यूम कर लिया। Pratap consumed the remaining water और बाकी का जो पानी है वो फिर प्रताप ने पी लिया। आपसे नंबर वन में पूछा है how much water did Vidya drink, कि विद्या ने कितना पानी पिया है। सेकंड में पूछा है what fraction of the total quantity of water did Pratap drink, और प्रताप ने टोटल पानी का क्या fraction पिया है। अब देखिए दोनों क्वेश्चन दिखने में एक जैसे लग रहे हैं लेकिन इनके आंसर्स अलग तरीके से निकलेंगे। पहले में पूछा है कि how much water did Vidya drink, how much यानी कि कितना, तो जो आंसर होगा वो लीटर में होगा कि कितना लीटर पानी विद्या ने पिया है। लेकिन सेकंड में प्रताप के लिए fraction पूछा है, fraction का मतलब है कि पाँच में से कितने हिस्से प्रताप ने पिया है। तो हम पहले का आंसर निकालते हैं, विद्या ड्रिंक वाटर, विद्या ने कितना पानी पिया है। देखिए विद्या ने जो पिया है fraction के अंदर बता रहा हूं मैं, वो पांच में से दो हिस्से पिए हैं, तो टू बाय फाइव, और टोटल जो पानी है वो है फाइव लीटर, तो इसे फाइव लीटर से मल्टीप्लाई हम करेंगे तो हमारा आंसर लीटर में आएगा। फाइव से फाइव कट गया और टू लीटर आ गया आंसर, यानी विद्या ने तो दो लीटर पानी पिया है। सेकंड पे चलते हैं, what fraction of the total quantity of water did Pratap drink. अब प्रताप ने टोटल पानी का कितना fraction पिया है, इसे मैं यहां फिगर में समझाता हूं आपको। देखिए टोटल पानी फाइव बाय फाइव हो गया, नीचे फाइव है ना, तो फाइव में से फाइव हो गया टोटल पानी। इसे हम वन से भी डिनोट कर सकते हैं क्योंकि फाइव से फाइव कट गया तो वन हो गया। अब टोटल पानी के पांच पार्ट्स हैं जिसमें से दो पार्ट्स विद्या ने पी लिए हैं, तो प्रताप के लिए कितने पार्ट्स बचे? मान लीजिए ये एक पार्ट और ये दो पार्ट ये विद्या ने पी लिए, तो नीचे वाले ये जो थ्री पार्ट्स हैं ये प्रताप ने पी लिए। तो fraction के अंदर जब हम इसका आंसर निकालेंगे तो प्रताप के लिए फाइव में से थ्री पार्ट्स आएंगे। अब इसे हम सॉल्व करके दिखाएंगे। तो fraction of water Pratap drink, तो टोटल पानी में से, अब टोटल को हम फाइव बाय फाइव भी लिख सकते हैं और वन भी लिख सकते हैं। टोटल जो fraction है उसमें से विद्या का माइनस कर देंगे टू बाय फाइव। तो आंसर हमारा थ्री बाय फाइव ही आएगा। देखिए कैसे, जब आपके ऐसे तीन नंबर होते हैं तो इस नीचे वाले को इससे मल्टीप्लाई करते हैं। फाइव वन ज़ा फाइव हो गया, माइनस का माइनस टू का टू, और नीचे फाइव एज इट इज़ रहेगा। तो ऊपर ऊपर जब हमने माइनस किया तो फाइव में से टू माइनस करेंगे तो थ्री आ गया और नीचे फाइव। यानी प्रताप ने पानी की बोतल में से तीन हिस्से पानी पिया और उसकी बहन ने दो हिस्से पिया। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।